गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज का जो सेशन लेके आए हैं इसमें हम लोग रुक्मिणी पब्लिकेशन यानी कि प्लेटफॉर्म के द्वारा जो वॉल्यूम टू बुक लॉन्च किया गया है बिहार एसएससी के लिए, जिसमें कि टोटल 20 प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है। तो आज के सेशन में हम लोग इसका बीसवां और लास्ट प्रैक्टिस सेट कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन होगा उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास जल्द से जल्द पहुंचे। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं टेस्ट सीरीज बीस का पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि सिनकोना के पेड़ मुख्यतः निम्नलिखित में से किस वनस्पति से संबंधित होते हैं। राइट आंसर है इसका उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से संबंधित होते हैं ये। तो ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। अब अगला प्रश्न देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि किस देश की मेजबानी में कॉप 29 संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2024 का आयोजन संपन्न किया जाएगा। सही आंसर है अजरबैजान, ठीक है, अजरबैजान में ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका, सी हो जाएगा सही। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ इसमें कह रहा है कि हाल ही में किसको इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। तो याद रखिएगा यह सम्मान मिला है, यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि ए एवं बी दोनों हो जाएगा, डैनियल बरेनबोइम एवं अली अबू अवाद को। तो क्या हो जाएगा इसका, सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है इसमें दक्षिण पूर्वी एशिया के वृद्धि त्रिकोण में सम्मिलित है। तो इसमें सम्मिलित है सिंगापुर, मलेशिया एवं इंडोनेशिया, याद रखिएगा ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। अब अगला प्रश्न जो दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि कंबोडिया निम्नलिखित में से किस भौगोलिक और सांस्कृतिक एवं राजनैतिक उपविभाग में आता है। तो यह दक्षिण पूर्वी एशिया में आता है, याद रखिएगा, ए हो जाएगा इसका सही। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है। सही आंसर है इसका स्विट्जरलैंड में। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है, याद रखिएगा। और विश्व स्वास्थ्य संगठन जो है यह सात अप्रैल को मनाया जाता है और इसकी जो स्थापना हुई थी फ्रेंड्स वह उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान में बात करें इसके सदस्य देशों की तो विश्व स्वास्थ्य संगठन में सदस्य देशों की संख्या वर्तमान में टोटल एक सौ चौरानवे है, ये भी याद रखिएगा। तो क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर होगा। अब चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, सात नंबर में कह रहा है इसमें कि विश्व का सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप बिहार में कहाँ है।
राइट आंसर हो जाएगा इसका, देखिए यह राजगीर में स्थित है, बिहार के राजगीर में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि महाराष्ट्र सरकार द्वारा तीन साल से अधिक की सजा काट रहे जेल में बंद कैदियों को पचास हजार रुपये तक का पर्सनल लोन देने की घोषणा किस योजना के तहत किया गया है? यह किया गया है देखिए जीवला योजना के अंतर्गत। बी जो है इसका यहाँ पे सही आंसर होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हो जाएगा फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि लर्निंग साइंस वाया स्टैंडर्ड पहल की शुरुआत निम्नलिखित में से किसने की थी? सही है भारतीय मानक ब्यूरो के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा इसमें कह रहा है कि दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात होने वाली भारतीय सेना की पहली महिला चिकित्सा अधिकारी बन गई हैं, इनमें से कौन? तो वो बन गई है गीतिका कौल। ठीक है, याद रखिएगा सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देख लीजिए यहाँ पे ग्यारह नंबर, इसमें कह रहा है कि तेलंगाना राज्य में हाल ही में दिसंबर 2023 के चुनाव नतीजों के आधार पर कांग्रेस ने कितने सीट पर जीत हासिल कर सरकार बनाई है? करेक्ट आंसर होगा इसमें कांग्रेस को टोटल चौंसठ सीट जो है प्राप्त हुआ था। ठीक है, तेलंगाना विधानसभा में जो है फ्रेंड्स टोटल 119 सीट है, याद रखिएगा 119 सीट, जिसमें कि कांग्रेस को चौंसठ सीट प्राप्त हुआ था। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला प्रश्न कह रहा है इसमें कि अंगोला की राजधानी कहाँ है? तो अंगोला की राजधानी लुआंडा है, ए हो जाएगा। अगला प्रश्न, टाइगर वुड किस खेल से संबंधित है? राइट आंसर गोल्फ से। टाइगर वुड जो है यह गोल्फ गोल्फ खेलते हैं और यह अमेरिका के खिलाड़ी हैं, याद रखिएगा। तो ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? सही है, ज्योतिबा फुले के द्वारा जो है सत्य शोधक समाज की स्थापना करी गई थी और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में, ये भी याद रखिएगा फ्रेंड्स। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। कह रहा है कि निम्न में से किसे पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है? तो इसमें दांते को जो है पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है और यह इटली के एक महान कवि थे। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा इसका सही। उसके बाद सोलह नंबर क्वेश्चन मैथ रीजनिंग का क्वेश्चन जो है आंसर टिक करते चले, खुद से सॉल्व कर लीजिएगा। सोलह का राइट आंसर बी होगा, सत्रह का बी, अट्ठारह का सी होगा, उन्नीस का डी, बीस का सी, इक्कीस का सी, बाईस का डी, तेईस का बी होगा, चौबीस का बी, पच्चीस का डी, छब्बीस का सी, सत्ताईस का सी, अट्ठाईस का ए, उनतीस का सी हो जाएगा। तीस का right answer friends option number यहाँ पे सी होगा। उसके बाद जो अगला प्रश्न यहाँ पे दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित समस्याओं में से कौन सी समस्याएं भारतीय अर्थव्यवस्था से निरंतर रूप से जुड़ी हुई है। तो वह समस्याएं जो है यहाँ पे देखिए उपरोक्त में से सभी हो जाएगा, मुद्रास्फीति, राजकोषीय घाटा, चालू खाता घाटा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, यहाँ पे कह रहा है कि रज्मनामा किसका फारसी अनुवाद है। तो फ्रेंड्स महाभारत का फारसी अनुवाद जो है रज्मनामा है। सी इस क्वेश्चन का देखिए यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है इसमें कि दादा भाई नौरोजी ने ब्रिटिश सरकार के द्वारा भारत से धन के निष्कासन की नीति की व्याख्या निम्नलिखित किस पुस्तक में की थी। तो यह किया गया था poverty and un British rule in India नामक पुस्तक में। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा इसका सही। अब चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, प्रश्न नंबर चौंतीस होगा। इसमें है कि शाहनामा के लेखक कौन है। शाहनामा के लेखक कौन है? तो शाहनामा के लेखक हैं फिरदौसी, याद रखिएगा, बी हो जाएगा। अगला प्रश्न, किस वर्ष में सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय सेना का नेतृत्व किया? तो यह किया गया था 1943 ईस्वी में। ठीक है, 1943 ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय सेना को नेतृत्व प्रदान किया था। तो बी जो है इसका यहाँ पे देखिए राइट आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि रामप्पा मंदिर के नाम से लोकप्रिय रुद्रेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स यह तेलंगाना राज्य में स्थित है, बी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न, पंडित निखिल बनर्जी के प्रतिपादकों में से एक थे। तो यह सितार के प्रतिपादकों में से एक थे, बी हो जाएगा इसका सही। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व प्रसिद्ध संगीतकार उस्ताद अली अकबर खान निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र से जुड़े थे? राइट आंसर है यह सरोद से जुड़े थे। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पे कि किस राज्य में जेमू ग्लेशियर अवस्थित है? सही है सिक्किम राज्य, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत में अंग्रेजी शासन के विरुद्ध प्रसिद्ध रामोसी विद्रोह 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में हुआ था। दिए गए विकल्पों में से उस क्षेत्र की पहचान करें जहां यह घटित हुआ था। तो यह पश्चिमी महाराष्ट्र में घटित हुआ था फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही। नेक्स्ट कह रहा है कि एम एस एक्सेल 2010 में वर्कशीट में एक ही सेल में एक नई लाइन प्रविष्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है?
तो इसमें अल्ट प्लस इंटर का उपयोग किया जाता है, बी हो जाएगा इसका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वह महिला जो इंडियन नेशनल आर्मी यानी कि आज़ाद हिंद फौज में शामिल हुई थी, वह कौन सी महिला है? तो वह है लक्ष्मी सहगल। ठीक है, याद रखिएगा लक्ष्मी सहगल जो है यह इंडियन नेशनल आर्मी में शामिल हुई थी और लक्ष्मी सहगल झांसी रेजिमेंट की कमांडर थी, ये भी याद रखिएगा। तो बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। कह रहा है कि यह कथन हम भारत को या तो आज़ाद करेंगे या आज़ादी के प्रयास में दिवंगत होंगे, किससे जुड़ा हुआ है? तो यह भारत छोड़ो आंदोलन से जुड़ा हुआ है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है कि राष्ट्रीय आंदोलन की निम्नलिखित घटनाएं हैं, इनका सही कालानुक्रम क्या होगा? सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए होगा, एक दो, सबसे पहले एक हो जाएगा, यानी कि चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। कब हुआ था फ्रेंड्स ये? उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में हुआ था। उसके बाद दो नंबर पे हो जाएगा यहाँ पे देखिए असहयोग आंदोलन, और ये असहयोग आंदोलन जो है यह कब हुआ था? तो यह उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ बीस से बाईस के दौरान हुआ था। उसके बाद चार नंबर पे आइए दांडी मार्च। दांडी मार्च जो है यह उन्नीस सौ तीस ईस्वी में हुआ था। और उसके बाद सबसे लास्ट में जो है भारत छोड़ो आंदोलन यह कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बयालीस से चौवालीस के दौरान। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, कह रहा है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच मतैक्य का काल निम्न में से कौन प्रदर्शित करता है? तो यह उन्नीस सौ सोलह से उन्नीस सौ बाईस जो है यह करता है प्रदर्शित। बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। प्रश्न नंबर छियालीस दिया हुआ है, छियालीस का सही आंसर जो है बी हो जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट दिया हुआ है यहाँ पे सैंतालीस नंबर, इसका सही आंसर हो जाएगा सैंतालीस का सी, अड़तालीस का बी होगा, उनचास का सी, पचास का ए, इक्यावन का right answer option number A होगा, बावन का सी, तिरपन का सी होगा, चौवन नंबर क्वेश्चन का right answer option number C है, पचपन का सही आंसर फ्रेंड्स डी हो जाएगा, छप्पन जो है इसका राइट आंसर डी है, संतावन का हो जाएगा ए, अंठावन का राइट आंसर डी, उनसठ का ए है, साठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। उसके बाद अगला प्रश्न जो दिया है उसमें कह रहा है कि निम्नलिखित कृषि में से कौन सा भदई, अगहनी एवं गर्मा कृषि से संबंधित है? तो याद रखिएगा यह धान की खेती है, ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उसके बाद कह रहा है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 लागू की गई, तो यह अप्रैल 2010 ईस्वी में लागू किया गया था। सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया लिया गया है, यह लिया गया है जापान के संविधान से। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा इसका सही। अगला प्रश्न में कह रहा है कि भारत में कौन सी पार्टी मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय पार्टी नहीं है? तो इसमें देखिए समाजवादी पार्टी जो दिया हुआ यहाँ पे, यह एक राष्ट्रीय पार्टी नहीं है। बाकी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस, बहुजन समाज पार्टी, ये सभी के सभी जो है राष्ट्रीय पार्टी है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, कह रहा है कि औरंगजेब की पत्नी राबिया उद दुर्रानी की कब्रगाह बीबी का मकबरा नामक स्मारक निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो यह महाराष्ट्र में स्थित है, याद रखिएगा, डी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है कि कावेरी नदी का बेसिन निम्नलिखित में से किस राज्य तक नहीं फैला हुआ है? तो यह आंध्र प्रदेश तक फैला हुआ नहीं है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब अगला प्रश्न देख लीजिए, इसमें कह रहा है कि भारत के संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद मानव तस्करी के निषेध को मौलिक अधिकार घोषित करता है? तो वह अनुच्छेद है अनुच्छेद तेईस, याद रखिएगा, डी जो है इसका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि ताइवान की राजधानी कहाँ है? तो ताइवान की राजधानी ताइपे है फ्रेंड्स, याद रखिएगा, सी हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्न में से किसने संविधान को एक पवित्र दस्तावेज कहा है? तो यह बी आर अंबेडकर के द्वारा कहा गया है, डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अब चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, कह रहा है कि किस राज्य में पंचायती राज संस्था नहीं है? तो इसमें से मिजोरम में जो है पंचायती राज संस्था नहीं है, ए हो जाएगा इसका सही आंसर फ्रेंड्स। चलिए अब अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर यहाँ पे हो जाएगा इकहत्तर। और देखिए इसमें कह रहा है कि ग्राम सभा सभा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है सभी कथन सत्य है, यानी कि सभी के सभी जो है क्या हो जाएगा, सत्य कथन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, बहत्तर नंबर यहाँ जो दिया हुआ फ्रेंड्स, देखिए इस पे क्या रहा है, कह रहा है इसमें कि उद्योगों में प्रशिक्षण, विद्यार्थियों को निःशुल्क अथवा कम कीमत पर पुस्तकें और स्टेशनरी उपलब्ध कराने जैसे आर्थिक कार्यक्रम सर्वप्रथम किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किए गए थे?
तो यह पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान जो है प्रारंभ किया गया था। सी जो है इसका यहाँ पे देखिए राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि राशन कार्ड के संबंध में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए और उपर्युक्त में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। तो इसका देखिए केवल एक जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही सुमेलित अंत्योदय कार्ड जो है निर्धनों में भी निर्धन को दिया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है इसमें कि भारत में हरित क्रांति के द्वितीय चरण में एच वाई वी बीजों की प्रौद्योगिकी का विस्तार अनेक राज्यों तक कर दिया गया। हरित क्रांति का द्वितीय चरण कब प्रारंभ हुआ था? तो यह 1970 के दशक में प्रारंभ हुआ। बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बेरोजगारी और गरीबी के अनुमान आधारित है किस पर? तो यह एनएसएसओ के परिवारों के उपयोग व्यय के सर्वे पर आधारित है। ए हो जाएगा इसका यहाँ पे राइट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे देखिए छिहत्तर नंबर क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ए, सतहत्तर का बी होगा, अठहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स सी, उन्यासी का सी, अस्सी नंबर क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया हुआ पहले आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। अस्सी का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। इक्यासी का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बयासी का बी, तिरासी का ए, चौरासी का बी, पचासी का सी होगा, छियासी का डी, सतासी का सी है, अठासी का राइट आंसर हो जाएगा सी, नवासी का डी है, नब्बे का ए। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न जो दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि सर्वोपरि सत्ता की नीति किसने दी थी? तो यह लॉर्ड हेस्टिंग्स के द्वारा दिया गया था। बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। अगला प्रश्न में कह रहा है कि नामद्रोलिंग मठ भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित है फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि बारदोछम का लोक नृत्य यानी कि किस राज्य का लोक नृत्य है ये? तो यह अरुणाचल प्रदेश का लोक नृत्य है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। कह रहा है कि पृथक पंचायती राज मंत्रालय का गठन कब हुआ?
तो यह हुआ था 2004 ईस्वी में, डी हो जाएगा। अगला प्रश्न, राजनीति कानूनी तौर पर यह स्पष्ट करती है कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं, किसने कहा है ये? तो यह अरस्तु ने कहा है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सी नोबेल गैस नहीं है? इनमें से कौन सी नोबेल गैस नहीं है? तो क्लोरीन जो है फ्रेंड्स इसमें से नोबेल गैस नहीं है, सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ जो दिया हुआ है इसमें 25 डिग्री सेल्सियस, 38 डिग्री सेल्सियस तथा छियासठ डिग्री सेल्सियस को केल्विन मापक्रम में परिवर्तित करने पर इन तापमानों का सही अनुक्रम क्या होगा पूछा जा रहा है। तो पहले इसका ऑप्शन देख लीजिए। यहाँ पे देखिए जो ऑप्शन दिया हुआ है उसमें इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए होगा। ठीक है, दो सौ अंठानवे केल्विन, तीन सौ ग्यारह केल्विन और तीन सौ उनतालीस केल्विन। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है इसमें कि मत्स्य वर्ग पूर्ण रूप से जलीय जंतु है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी उनकी एक विशेषता नहीं है? तो इसमें से ये उष्ण रक्त वाले जीव होते हैं, यह इसकी विशेषता नहीं है। ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला प्रश्न जो दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि निम्न में से सही कथन है। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी होगा, ध्रुवों पर जी का मान विषुवत रेखा की तुलना में अधिक होता है। बिल्कुल सही कथन है ये, डी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद जो नेक्स्ट दिया हुआ इसमें कह रहा है कि एक वायुयान की ध्वनि समानता इसके संगत होती है, तो यह 100 डेसिबल के जो है संगत होती है, बी हो जाएगा। अगला प्रश्न, ग्रीष्मकाल में जल को, जल को मिट्टी के बर्तन में रखने पर किस परिघटना के कारण वह ठंडा हो जाता है? सही है, वाष्पन के वजह से, डी हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, कह रहा है कि मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो वह तत्व है ऑक्सीजन। याद रखिएगा ऑक्सीजन जो है यह मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है, जिसका परसेंटेज है 65, यानी कि पैंसठ पैंसठ प्रतिशत जो है यह पाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न जो दिया हुआ है इसमें देखिए इसमें कह रहा है कि दो बट्टा तीन ऊंचाई तक जल से भरा कोई टैंकर एक समान चाल से गतिमान है, अचानक ब्रेक लगाने पर टैंक में भरा जल जो है वह क्या होगा? तो वह आगे की ओर गति करेगा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दिया हुआ कह रहा है कि रक्त ऊतक का एक प्रकार है, तो रक्त जो है ब्लड यह एक संयोजी ऊतक का एक प्रकार है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न, नाइट्रोजन गैस का रासायनिक प्रतीक क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा N two, option number B. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे 106 नंबर जो दिया हुआ फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर 106 का ऑप्शन नंबर डी होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, 107 नंबर क्वेश्चन जो दिया हुआ है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है।
108 जो दिया हुआ यहाँ पे 108 का डी, 109 का ए, 110 का ए है, 111 का ए, 112 का सी, 113 का ए होगा, 114 का ए, 115 का राइट आंसर सी, 116 का ए, 117 का ए है, 118 का ए, उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे हो जाएगा 119 और 119 जो है इसका भी right answer option number A है। 120 का हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद जो अगला प्रश्न यहाँ पे दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच डिग्री सेल्सियस तापमान इनमें से किसके बराबर है? तो यह जीरो केल्विन के बराबर होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, कह रहा है कि एक लड़का आर दूरी तक सिर पर वजन रखकर चलता है, उसे अधिकतम कार्य करना पड़ेगा जब वह वजन को लेकर, सही है, ऊर्ध्वतल पर ऊपर चलता है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कह रहा है कि पावर एल्कोहल और एथिल एल्कोहल का मिश्रण है, राइट आंसर है पेट्रोल यहाँ पे हो जाएगा। पावर एल्कोहल, पेट्रोल और एथिल एल्कोहल का क्या होगा मिश्रण, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न, जीवाश्म सामान्यतः किस चट्टान में पाए जाते हैं? सही है, अवसादी चट्टान में पाया जाता है, ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। अब अगला प्रश्न जो दिया हुआ है इसमें देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पौधा थैलोफाइटा नहीं है? तो इसमें फ्यूनेरिया जो है यह थैलोफाइटा के अंतर्गत नहीं आता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट दिया हुआ इसमें कि स्पाइरोगायरा और प्लेनेरिया में होता है, सही है पुनर्जनन, क्या हो जाएगा इसका डी हो जाएगा। नेक्स्ट दिया हुआ इसमें कि जब किसी तार से होकर धारा प्रवाहित होती है तो प्रत्येक बार कंपास की सुई में विक्षेपण होता है, इस विक्षेपण पर सर्वप्रथम किसका ध्यान गया था? तो हैंस क्रिश्चियन ऑस्टेड का ध्यान गया था सबसे पहले, बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि अस्थि के आधार द्रव्य ओसिन में कितने प्रतिशत अकार्बनिक पदार्थ होते हैं? सही है बासठ प्रतिशत, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट, इस्पात को कठोरीकृत करने के लिए किस रासायनिक तत्व की आवश्यकता होती है? सही है मैंगनीज की, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। आइए अब देखते हैं अगला प्रश्न, इसमें है कि एम एस वर्ड 2010 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों की सत्य या असत्य के रूप में पहचान करें।
सही हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, एक में सत्य हो जाएगा और दो में जो है यह असत्य हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला देख लेंगे। यहाँ पे कह रहा है इसमें कि प्रकाश को प्रिज्म से गुजार कर स्पेक्ट्रम प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो वह थे Isaac Newton. Option number C हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है कि कुकीज आपको ट्रैक करती है और आपकी गोपनीयता को उजागर करती है, तो वह है थर्ड पार्टी यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, थर्ड पार्टी कुकीज आपको ट्रैक करती है और आपकी गोपनीयता को उजागर करती है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है कि पहला स्वदेशी निर्मित प्रक्षेपण यान इनमें से कौन सा है? तो वह है P S L V C one, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देख लेंगे। कह रहा है कि थैनाटोलॉजी नामक विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है? तो फ्रेंड्स इसमें मृत्यु के सभी पहलुओं का अध्ययन किया जाता है, ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद जो अगला प्रश्न दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? यानी कि देखिए इसमें दिया हुआ है वक्रता त्रिज्या फोकल लंबाई के दोगुने के बराबर होती है, यह कथन बिल्कुल सत्य हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका, माफ कीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अब देखेंगे नेक्स्ट यहाँ पे छत्तीस, एक सौ छत्तीस और एक सौ छत्तीस का सही आंसर जो है वह बी हो जाएगा। उसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे एक सौ सैंतीस नंबर और एक सौ सैंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए होगा। एक सौ अड़तीस का हो जाएगा डी। एक सौ उनचालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। एक सौ चालीस का हो जाएगा बी। एक सौ इकतालीस का सही आंसर सी है। एक सौ बयालीस का हो जाएगा ए। एक सौ तैंतालीस का डी। एक सौ चौवालीस का डी होगा। एक सौ पैंतालीस का सी। एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन जो दिया हुआ देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। एक सौ सैंतालीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। एक सौ अड़तालीस का right answer option number D है। एक सौ उनचास का हो जाएगा सी। और उसके बाद इस सेट का जो लास्ट क्वेश्चन है इसका right answer option number B हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था द Platform के द्वारा जो बुक लॉन्च किया गया है B S S C second inter level vacancy के लिए वॉल्यूम टू बुक, जिसमें कि टोटल 20 मॉडल प्रैक्टिस सेट था। तो आज हम लोग इसका 20वां और last model practice set cover कर लिए हैं, टोटल 150 प्रश्न। फ्रेंड्स एक बार कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि ये सेशन आप लोगों को कैसा लगा, और इससे पहले का एक से लेके 19 तक का जो वीडियो अपलोड किया गया है अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो आज के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस सारे वीडियो का लिंक यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ से आप लोग देख लीजिए, या फिर हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप लोग उस सारे वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, वहाँ से इसका पीडीएफ भी आप लोगों को रिवीजन के लिए मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही प्रैक्टिस सेट लगाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से एक नए सेट के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।